चर्स गुद मॉर्निंग तुम्हारे क्लास टीचर कहा गए सर वो आपके लिए दारू चकना लाने गए आच्छा क्या नहीं सर वो आपके लिए खाने पिने का बंदो बस्करने गए ये कुछ भी बोलता है चुपए अच्छा अच्छा मुझे ये बताओ आपके क्लास में होशियार अच्छा ये बताओ यमुना नदी कहा बेती है जमीन पर अबे नक्षे में कैसे बहेगी नक्षा गिला हो जाएगा अरे कुछ नहीं तू नीचे बेच जा तू बताओ आप बड़े होकर क्या करोगे सर शादी करूंगा नहीं नहीं मेरा मतलब है बड़े होकर क्या बनोगे दुला बनोगा अरे आइमिंटू से तुम बड़े होकर क्या हासिल करना चाहोगे सर दुलन अबे मतलब बड़े होकर मम्मी बापा के लिए क्या करोगे बहू लाओंगा और क्या हराम खोर तेरे माबाब तुछ से क्या चाते पपोता ए भगवान आरे जिन्दगी का मकसद क नहीं आप पड़ाते क्या है इन्हें डिसिप्लीन नाम की कोई चीजी नहीं बची नहीं सर यह बहुत अच्छे बच्चे यह सब कुछ जानते हैं इनका सिलाबस भी कंप्लिट हो चुका है आप पूछिए सर अच्छा अब लास्ट सवाल पूछूंगा तुम ये बताओ श अबे ये क्या स्कूल है या पागल खाना अभी शिक्षा मंत्री को कॉल लागाता हो सर मैं स्कूल इंस्पेक्टर प्रैश बोल रहा हूं क्या हुआ सर ये फुत्रकवाडी कॉन्वेंट स्कूल के बच्चों को तो जड़ा भी डिस्लिप्रिन नहीं है बच्चों को ये तक मालूम नहीं है कि शिव का धनुष किसने तोड़ा आच्छा एक मिनिट रामलाल वो अपना फुत्रकवाडी स्कूल का फाइल निकालना जी सर उसमें देख स्कूल को शिव का धनुष शिशू किया है कि नहीं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक ठोको नए हो तो सस्क्राइब ठोको मैं आपको फिर मिलूँगा एक नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ तब तक के लिए अलबी जा